मैं आचार्य विनोद श्रीमाली आज हमारे चैनल धर्म ध्वजा के द्वारा हम राशियों की श्रृंखला में आज कुंभ राशि की जानकारी देने जा रहे हैं। यह जानकारी आने वाले नूतन वर्ष 2019 की संपूर्ण कुंभ राशि की जानकारी है। अब हम आपको जानकारी देना प्रारंभ कर दे। कृपया अब आप सुनिए कुंभ राशि के लिए वर्ष 2019 का वार्षिक राशिफल। कुंभ राशि भविष्य 2019 बेहतर प्रयास और समर्पण से मिलेगी सफलता। पिता, बुजुर्गों, भाई बहनों और सीनियर्स के सहयोग से साल की शुरुआत आपके लिए बेहतर होगी, आपको सफलता मिलेगी, लेकिन अगर आप अनियंत्रित हो जाते हैं या ध्यान नहीं देते हैं तो आपको अपनी प्रतिष्ठा खोनी पड़ सकती है। आपको किसी भी सरकारी कार्य के प्रति सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि बाद में आपके खर्च बढ़ सकते हैं। किसी भी तरह के गलत काम से दूर रहना आपके लिए बेहतर होगा। पूर्वजों की संपत्ति से संबंधित मामले आपके लिए तनाव पैदा कर सकते हैं। हालांकि मार्च के बाद स्थिति में सुधार हो सकता है। अप्रैल के बाद आप शेयर, म्यूचुअल फंड, सोना, चांदी या संपत्ति में निवेश करने में सक्षम होंगे। हालांकि ऐसे मामलों पर निर्णय लेने से पहले किसी विशेषज्ञ से परामर्श करना बेहतर होगा। साल के तीसरे महीने के बाद आपको लंबित लाभ मिल सकते हैं। मार्च के बाद प्रोफेशनल लाइफ में कुछ अनिश्चितता का सामना करना पड़ सकता है। जुलाई और अगस्त के दौरान आप सुखद वैवाहिक जीवन का आनंद ले सकेंगे। छात्रों के लिए साल की सकारात्मक शुरुआत होगी, लेकिन मार्च के बाद कड़ी मेहनत की आवश्यकता हो सकती है। जुलाई के बाद पढ़ाई में ध्यान केंद्रित करने में परेशानी हो सकती है, लेकिन इस दौरान बेहतर प्रयास और समर्पण से सफलता मिल सकेगी। कुंभ राशि भविष्य 2019 धन और संपत्ति। इस साल आपकी आर्थिक स्थिति में धीरे धीरे और लगातार सुधार हो सकता है। आपका सख्त शैली मौद्रिक लेन देन में समस्याएं पैदा कर सकती है। हालांकि फरवरी के बाद आपकी स्थिति में सुधार हो सकता है। मार्च के बाद कई तरह के लाभ मिलने के बाद आप आर्थिक रूप से स्वतंत्र महसूस कर सकते हैं। जुलाई के आसपास आप एक दीर्घकालिक दृष्टिकोण के साथ निवेश कर सकते हैं। सितंबर माह में मशीनरी, वाहन और इलेक्ट्रॉनिक सामानों की खरीदारी कर सकते हैं। इस साल संपत्ति से संबंधित दस्तावेजी कार्य में सावधान रहने की जरूरत है। शेयर ब्रोकिंग, आयात निर्यात और आभूषण से संबंधित व्यवसाय के लिए साल का मध्य चरण फायदेमंद साबित हो सकता है। कुंभ राशि भविष्य 2019 निजी और सार्वजनिक संबंध। इस वर्ष आपको अपने रिश्तों के प्रति चिंता करने की आवश्यकता नहीं होगी। इस साल दोस्तों से कई बार मुलाकात होगी। हालांकि मार्च के बाद आपको सतर्क रहना पड़ सकता है। कठोर शब्दों और बातचीत के कारण जुलाई के दौरान आपकी प्रोफेशनल लाइफ में समस्याएं पैदा हो सकती हैं। अगस्त के दौरान आप अपने परिवार और दोस्तों के साथ अपने रिश्ते को लेकर भावनात्मक हो सकते हैं। सितंबर के दौरान आपको थोड़ा सतर्क रहना होगा ताकि परिजनों और रिश्तेदारों को ठेस न पहुंचे, क्योंकि यह रिश्तों के लिए काफी नाजुक वक्त होगा। नवंबर माह के दौरान आपके व्यावसायिक संबंधों में सुधार हो सकता है, लेकिन साल के आखिरी महीने में सावधान रहने की जरूरत होगी। कुंभ राशि भविष्य 2019।
19 प्रेम और विवाहित जीवन आपके प्रेम संबंध व रिश्ते धीमी गति से आगे बढ़ेंगे। आपको महसूस होगा कि आपके रिश्ते वैसे नहीं हैं जितना इस्तेमाल होता था। साल की शुरुआत में आप किसी प्रोफेशनल ट्रिप पर जा सकते हैं। साल के मध्य में आप अपने जीवन साथी के लिए गहन प्यार महसूस करेंगे। शादी की इच्छा करने वाले लोगों को इस साल सफलता मिल सकती है। अक्टूबर और नवंबर के दौरान आप विपरीत लिंग प्रति आकर्षित हो सकते हैं, जिससे अनैतिक संबंधों की संभावना पैदा हो सकती है। ऐसे में आपको अपने मन को नियंत्रित करना होगा। साल के आखिरी चरण के दौरान आपका वैवाहिक जीवन सामान्य रहेगा, लेकिन आपको अपने क्रोध और अहंकार को नियंत्रित करने की आवश्यकता होगी। कुंभ राशि भविष्य 2019 नौकरी और व्यापार। अगर आप किसी रचनात्मक क्षेत्र में हैं तो साल की शुरुआत आपके लिए बेहतर साबित हो सकती है। मार्च का महीना कर्मचारियों के लिए बेहतर होगा और इस माह के अंत तक कठिन प्रतिस्पर्धा के बाद अपने प्रतिस्पर्धियों को टक्कर दे सकेंगे। कार्य या व्यापार में मतभेदों से बचने के लिए आपको शब्दों पर नियंत्रण पाने की जरूरत है। मार्च के बाद दृढ़ इच्छा शक्ति और आत्मविश्वास के साथ आपका काम पूरा होगा। जॉब में आपको प्रमोशन मिलने के साथ ही व्यवसाय में भी सफलता मिल सकती है। अक्टूबर के दौरान कोई भी नया कार्य शुरू न करना आपके लिए बेहतर होगा। साल के अंतिम दो महीनों में आपकी किस्मत आपका साथ देगी और आप सफलता प्राप्त करेंगे। इस अवधि में आप नए आय स्रोत बनाने में सफल होंगे। कुंभ राशि भविष्य 2019 यात्रा और स्वास्थ्य साल की पहली तिमाही के अलावा शेष अवधि आपके स्वास्थ्य के लिहाज से बेहतर रहेगी। पहले दो महीनों के दौरान आपको पीठ दर्द, हार्ट प्रॉब्लम और आंखों में संक्रमण से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं। हालांकि उसके बाद आपका स्वास्थ्य बेहतर होगा और आप जल्दी से ठीक हो सकते हैं। जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी चिंता होगी। पिछले दो महीने आपके लिए बेहतर साबित होंगे। इस वर्ष आपको कई बार यात्रा करनी पड़ सकती है। फरवरी माह में आप एक साहसी यात्रा की योजना बना सकते हैं। यदि आप विदेश यात्रा की योजना बना रहे हैं तो अक्टूबर के बाद सफलता मिल सकती है। इस साल दो या तीन लंबी यात्राओं का भी योग बन रहा है। कुंभ राशि भविष्य 2019 शिक्षा और ज्ञान छात्रों को इस साल काफी उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। अठारह जनवरी से 15 फरवरी तक पढ़ाई के प्रति रुचि कम होगी, जिससे कैरियर के महत्वपूर्ण वर्ष पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। हालांकि यह स्थिति जल्द ही खत्म हो जाएगी। आपको सफलता प्राप्त करने के लिए स्टडी शेड्यूल बनाकर सख्ती से उसका पालन करने की जरूरत है। माह के मध्य के आप प्रतिस्पर्धी परीक्षाओं के लिए खुद को तैयार करने के प्रति अनुकूल पाएंगे। उच्च शिक्षा वाले छात्रों को साल के अंतिम चरण के दौरान कड़ी मेहनत की आवश्यकता हो सकती है। इस साल आप खुद को एक अल्पकालिक रचनात्मक पाठ्यक्रम।